हलो बच्चो आज हम क्लास थर्ड की एवियस सूख करने जा रहे हैं और सबसे पहले हम लेके आएं चेप्टर वन के हाड़ वर्ड्स और वो भी पेज नमबर 6 और 7 के तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं हाड़ वर्ड्स तो फर्स्ट हाड़ वर्ड है फ-i-m-i-l-y फेमिली फेमिली मिन्स परिबार नेक्स्ट हाड़ वर्ड है दबलू एच एटी वर्ट मिन्स क्या नेक्स्ट है दी आई डबल एफ ए आर ए एंटी दिफ्रेंट दिफ्रेंट मिन्स अलग अलग या भिन नेक्स्ट है ल-e-a-r-n लर्ण लर्ण मिन्स सीखना नेक्स्ट है फ-r-o-m फ्रॉम फ्रॉम मिन्स से नेक्स्ट है प-e-o-p-l-e पिपल, पिपल मिन्स लोग नेक्स्ट है डबलू एच ए-n वैन वैन मिन्स कब या जब नेक्स्ट है आइ-ए-ए-फ- l-u-e-n- Gilc-e इन्फ्ルएंस Influence means प्रभाव. Next है O-B-S-E-R-V-E Observe means गोर से देखना या भूत ध्यान से देखना. Next है F-O-L-L-O-W-I-N-G Following means नीचे दी गई. Next है P-I-C-T-U-R-E Picture means चित्र. Next है W-R-I-T-E Write, write means लिखना. Next है F-E-W Few, few means कूच. Next है W-O-R-D-S Words, words means साब्द. Next है D-E-S-C-R-I-B-E Describe Describe means वर्णन करना. Next है E-A-C-H Each Each means प्रतेक. Next है A-A means एक. Next है G-R-O-U-P Group, group means समु है. Next है R-E-L-A-T-E-D Related Related means सम्मंदित. Next है O-N-E-A-N-O-T-H-E-R One another One another means एक दूसरे का. या कह सकते हैं एक दूसरा One another Next है U-S-U-A-L-L-Y Usually Usually means आम तोर पर या कह सकते हैं सामान्य तोर पर Next है C-O-M-P-R-I-S-E Comprise Comprise means सामिल करना Next है P-A-R-E-N-T-E-S Parents Parents means माता पीता Next है G-E-N-E-R-A-T-I-O-N Generation Generation means P-D Next है T-H-E-I-R They are They are means उनिके Next है C-H-I-L-D-R-E-N Children Children means बच्चे Next है L-I-V-E Live Live means रहते हैं Next है T-O-G-E-T-E-T-H-E-R Together Together means साथ साथ Next है S-A-M-E Sam Same means वही आपी या कह सकते हैं आपी या कह सकते हैं उसी जगह पर जैसे मानो माता पिता रहते हैं और उनके बच्चे भी उनके साथ रहते हैं तो हम कह सकते हैं In Sam House यानि उसी घर में या वही रहते हैं Next है H-O-W-E-V-E-R However However means तथा पी Next है S-O-M-E-T-I-M-E-S Sometime Sometime means कभी कभी Next है E-V-E-N Even means भी Next है C-I-T-Y-C-T City means सहर Next है C-O-U-N-T-R-Y Country Country means देश Next है S-I-Z-E Size Size means आकार Next है D-I-V-I-D-E-D Divided Divided means वीभाजित किया गया या बाटा गया Next है N-U-C-E-L-E-A-R Nuclear Nuclear means एकल जैसे परिवार दो होते हैं एक तो होता है एकल परिवार एक होता है सह्यूक्त परिवार एकल परिवार में केवल माता पिता होते हैं और सह्यूक्त परिवार में दादा दादी, माता पिता और चाचा चाची, उनके बच्चे, भाई भेन ये होते हैं नेक्स्त है, S-I-N-G-R-E सिंगल, सिंगल means एक नेक्स्त है, G-R-A-N-D-P-A-R-E-N-T-S ग्रेंट परिवार में दादा दादी नेक्स्त है, P-A-R-E-N-T-S परेंट्स, परेंट्स means माता पिता नेक्स्त है, O-F-T-E-N ओफन, ओफन means अक्सर नेक्स्त है, J-O-I-N-T जोइंट, जोइंट means सैन्युक्ते नेक्स्त है, B-R-O-T-H-E-R ब्रदर, ब्रदर means भाही नेक्स्त है, S-I-S-T-E-R शिस्तर, शिस्तर means बहन नेक्स्त है, B-I-G-E-S-T बिगेस्ट, बिगेस्ट means सबसे बड़ा नेक्स्त है, L-I-V-I-N-G लिविंग means रह रहे हैं तो बच्चों हमने इस वीडियो में चैप्टर फर्स्ट के हार्ड वर्स देखें और वो भी पेज नंबर 7 और 8 के नेक्स्त वीडियो में हम जो नेक्स्त पेजेज हैं जैसे पेज नंबर 9, 10, 11 और 12 के हार्ड वर्स से देखेंगे तो बच्चों आपको इन हार्ड वर्स को नौट्बुक में राइट भी करना है और लेंड में करना है